ऑनलाइन क्लास में एक बार फिर से आपका हार्दिक स्वागत और अभिनंदन है। हम लोग जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप्स के बारे में पढ़ रहे थे। पिछले वीडियो में हमने जो है गोल्डन राइस के बारे में हमने पढ़ा था। आज हम अपने इस क्लास में Bt-cotton के बारे में पढ़ेंगे। बहुत ही चर्चित ट्रांसजेनिक क्रॉप है ये Bt-cotton. भारत में भी इसकी खेती लगातार की जा रही है और कॉटन उत्पादन में निरंतर वृद्धि हो रही है। तो Bt-cotton को हमने कैसे प्राप्त किया है और इसके क्या बेनिफिट्स हैं और क्या इन्वायरमेंट पे हार्मफुल इफेक्ट होने की संभावना है, उन सब बातों का डिस्कशन हम अपनी इस क्लास में करेंगे। Bt-cotton को पढ़ने से पहले हम लोग यहाँ पर बीटी का मतलब जान लेते हैं कि बीटी क्या है। वैसे हमने ये क्लास अपनी ऑफलाइन क्लास में डिस्कस कर चुके हैं, लेकिन मैं चूँकि अभी हमें ऑनलाइन क्लासेस में तो हम एक रिवीजन के तौर पर इन क्लासों को पढ़ लेते हैं। Bt-cotton में बीटी शब्द जो लिया गया है वो Bacillus thuringiensis नामक bacteria से लिया गया है। ये एक प्राकृतिक सॉइल bacteria है जिसमें एक विशेष प्रकार का क्रिस्टल प्रोटीन उत्पन्न होता है और ये प्रोटीन कीटों के लिए घातक होता है। जो कीट वर्ग के सदस्य है उनके उनके लिए घातक है। अगर वो कीटों की गट को जो एपिथेलियम गट की जो मिड गट की जो एपिथेलियम सेल है उनको नष्ट कर देता है, जिससे कीटों की क्या हो जाती है, मृत्यु हो जाती है। चूँकि इस Bacillus thuringiensis नामक जीवाणु के बीटी जीन को पादपों में स्थानांतरित करके ट्रांसजेनिक पौधे तैयार किए गए हैं, इस कारण इन फसलों को बीटी फसलें नाम दिया गया है। क्योंकि बीटी जो फसलें होती है वो इस कीटाणु की तरह ही एक रसायन उत्पन्न करती है और जो कीट फसल को नुकसान पहुंचाते हैं उनसे अपने आप को ये बचाव करती है। बीटी थुरिंजिएंसिस की कीटनाशक क्रिया में पाए जाने वाले क्रिस्टल प्रोटीनों की विषालुता के कारण होती है। इसमें क्रिस्टल प्रोटीन मौजूद होते हैं, उन प्रोटीनों के कारण ही ये टॉक्सिसिटी होती है। ये अलग-अलग वर्गों के कीटों में उसकी टॉक्सिसिटी अलग-अलग प्रकार की होती है। खासकर डिप्टेरन और लेपिडोप्टेरन कीटों के प्रति विषालुता अधिक पाई जाती है। बीटी यहाँ पर स्टैंड फॉर Bacillus thuringiensis है। इसकी डिस्कवरी ईसी वुटारी ने 1901 में 1901 में की है। इसमें एक विशेष प्रकार का क्रिस्टल प्रोटीन पाया जाता है। इस प्रोटीन को हम क्राई प्रोटीन कहते हैं। इस क्राई प्रोटीन का नियंत्रण एक विशेष प्रकार के जीन जिसे हम क्राई जीन कहते हैं के द्वारा किया जाता है। जो क्राई प्रोटीन होता है उसका नियंत्रण कौन करता है? क्राई जीन करता है। ये एक एंडोटॉक्सिन क्लास है जो एंडोटॉक्सिन प्रकार के क्लास से ये बिलोंग करता है।
Bt Cotton, जो कि मैंने आप लोगों को आपको बीटी जब हमने बात की है तो आपको मालूम हो ही गया होगा कि Bt-cotton क्यों नाम है इसका। Bt-cotton का मतलब है कि Bacillus thuringiensis नामक जीवाणु से वो जीन को, जो जीवाणु से एक जीन को पृथक किया गया है और वो कॉटन के पौधे में डालकर, कपास के पौधे में डालकर Bt-cotton तैयार की गई है। Bt-cotton एक जेनेटिक मॉडिफाइड क्रॉप है, जेनेटिक मॉडिफाइड क्रॉप है, या फिर इसे transgenic plant या पारजीनी पादप कहते हैं। इसको किलर कॉटन भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है इसको? किलर कॉटन। किलर कॉटन क्यों कहते हैं? किलर कॉटन इसलिए कहा जाता है क्योंकि कोई भी इंसेक्ट जब इसके पत्तों को खाता है तो इंसेक्ट की मौत हो जाती है। तो कॉटन के खाने से कीटों की मृत्यु होती है, इस कारण इस कॉटन को हम लोग किलर कॉटन के नाम से भी जानते हैं। किलर कॉटन के नाम से जानते हैं कि क्यों मौत हो जाती है, क्योंकि इसमें एक विशेष प्रकार का प्रोटीन, क्राई प्रोटीन होता है। उस क्राई प्रोटीन के कारण कीट न की मौत हो जाती है। ये मुख्य रूप से एक bollworm के प्रति प्रतिरोधी कॉटन होती है। सबसे पहले इसको मॉनसेंटो यूएसए की एक कंपनी है मॉनसेंटो, मॉनसेंटो कंपनी द्वारा Bt-cotton को सबसे पहले विकसित किया गया था। ये खासकर टॉक्सिक होती है larva of moths, butterflies, beetle, cotton bollworm and flies, लेकिन सभी के लिए हार्मफुल नहीं है। कुछ स्पेसिफिक कीट वर्ग के सदस्यों के लिए ये घातक होती है। हम पौधों में कैसे, जो हम बीटी जो प्लांट है, जो बीटी ट्रांसजेनिक पौधे हैं, हम कैसे तैयार करेंगे। को, जीन को जो है ट्रांसफ़र करने की दो मेथड्स हैं। एक agrobacterium mediate gene transfer, transfer, जिसमें एग्रोबैक्टीरियम के टी आई प्लाज्मिड के माध्यम से जीनों को स्थानांतरित किए जाएंगे। जब हमने क्लासरूम में पढ़ा तो मैंने डिटेल में आप लोगों को ये टॉपिक पढ़ा चुकी हूँ कि किस तरह से एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमीफांशियस के माध्यम से पौधों में नए जीनों का स्थानांतरण किया जाता है। तो Bacillus thuringiensis से जो हम लोग बीटी जीन को आइसोलेटेड करेंगे, उस जीन को एग्रोबैक्टीरियम के माध्यम से कॉटन प्लांट में डाला जाता है। साथ ही बोम्बार्डमेंट मेथड जो है उसकी सहायता से भी जीन को डाला, यानी कि ये फिजिकल मेथड है, इसकी सहायता से भी जीनों को स्थानांतरित किया जा सकता है। बायोलॉजिकल मेथड में हम एग्रोबैक्टीरियम के माध्यम से, एग्रोबैक्टीरियम के टी आई प्लाज्मिड के माध्यम से जीन का स्थानांतरण करेंगे। Bt-cotton में जो है बीटी कैसे वर्क करेगा, बीटी जीन कैसे काम करता है, ये चूँकि जब bacteria का जो गट होता है उसमें ये प्रोटॉक्सिक अवस्था में रहता है, यानी कि ये टॉक्सिक रूप से bacteria में नहीं रहता है। ये जो बीटी प्रोटीन है वो जब एल्कलाइन उसको पीएच मिलता है, तब ये क्या हो जाता है, एक्टिव यानी टॉक्सिक फॉर्म का प्रोटीन निर्मित करता है। तो जैसे ही ये कोई भी कीट है वो कॉटन की लीव्स को खाएगा तो क्या करेगा, ये उस कीट की उस कीट के गट, मिड गट में जाता है और मिड गट में जाने से वहाँ पर जो है एल्केलाइन उसका पीएच है, एल्केलाइन पीएच है, हाई पीएच होता है इंसेक्ट की गट में, और इससे ये प्रोटॉक्सिन जो प्रोटीन है वो टॉक्सिक फॉर्म में कन्वर्ट हो जाता है। टॉक्सिक फॉर्म में कन्वर्ट होने से ये गट सेल की जो एपिथेलियम सेल होती है, जो लाइनिंग वाली सेल है एपिथेलियम सेल, उस एपिथेलियम सेल में पोर उत्पन्न कर देता है। पोर मतलब इस तरह से एपिथेलियम सेल होती है, उसमें ऐसे होल उत्पन्न कर देता है, छिद्र ऐसे इस तरह से पोर उत्पन्न कर देता है। पोर उत्पन्न करने के कारण ये जो सेल है उसमें क्या होने लग जाता है, एक्सोऑस्मोसिस हो जाता है, जिससे सेल सिकुड़ जाती है और गट की सेल सिकुड़ने के कारण यहाँ पर कीट की मृत्यु हो जाती है। इस कारण ही इसका नाम किलर कॉटन रखा गया है। तो कैसे होगा कि इसके अंदर जो क्रिस्टल प्रोटीन होता है क्राइजीन, ये क्राई प्रोटीन जो होगा ये जो प्रोटॉक्सिक अवस्था में होता है, क्राइजीन हमने जो डाला है उसमें ये प्रोटॉक्सिक अवस्था में होता है, लेकिन जब ये कीट की गट मिड गट में पहुंचता है तो हाई एल्कलाइन पीएच पर ये एक्टिव फॉर्म में कन्वर्ट हो जाता है। एक्टिव फॉर्म में कन्वर्ट होने से ये गट की एपिथेलियम सेल को अटैक करता है, जिससे एपिथेलियम सेल में पोर हो जाते हैं। पोर होने के कारण उस समय कीट की मृत्यु हो जाती है। ऐसे आप लोग, हम लोग यहाँ पर देख सकते हैं, जैसे ये कॉटन सेल्स है, कोई भी कीट ये इसमें प्रोटॉक्सिक अवस्था में रहता है कॉटन सेल में, लेकिन जैसे ही कीट इसको खाता है तो ये किसमें कन्वर्ट हो जाता है, टॉक्सिक फॉर्म में। एल्कलाइन पीएच के कारण ये टॉक्सिक फॉर्म में कन्वर्ट हो जाता है। टॉक्सिक फॉर्म में कन्वर्ट होने पर ये एपिथेलियम सेल में पोर उत्पन्न करता है। पोर उत्पन्न करने के कारण सेल जो है रैप्चर होती है और अंत में कीट की क्या हो जाती है, मृत्यु हो जाती है। ये Bt-cotton है जिसकी खेती भारत में सहित विश्व के कई देशों में की जा रही है। भारत में 26 मार्च 2002 से Bt-cotton की खेती की जा रही है। ये भारत में first genetically modified crop officially रूप से अप्रूव किया गया है कॉमर्शियल कल्टीवेशन के लिए। Bt-cotton का जो ट्रेड नेम है वो बोलगार्ड फर्स्ट है, जिसको मेहिंको मोनसेंटो बायोटेक लिमिटेड जो मुंबई की एक कंपनी है उसने इस कॉटन को डेवलप किया है, जो bollworm के प्रति रेजिस्टेंस है। तो पेस्ट रेजिस्टेंस कॉटन है Bt-cotton.
एडवांटेज क्या है? चूँकि सब लोग जानते हैं कि ज़्यादा यहाँ पर यील्ड होने से फार्मर का जो इनकम है वो क्या होगा, ज़्यादा होगा। ये सॉइल पॉल्यूशन को कंट्रोल करती है, क्योंकि हम लोग बहुत ज़्यादा कीटों को मारने के लिए पेस्टिसाइड यूज़ करते हैं, तो पेस्टिसाइड कम यूज़ करने पड़ेंगे यहाँ पर। ये बेनिफिशियल इंसेक्ट है, उनको कोई नुकसान नहीं कर सकती है। और चूँकि पॉपुलेशन इंक्रीज हो रही है, इस कारण कॉटन का उत्पादन भी इंक्रीज होना ज़रूरी है। ये डिजीज़ फ्री क्रॉप है और बहुत कम एरिया में प्रोडक्टिविटी क्या हो सकती है, अधिक हो सकती है। लेकिन हम लोग जानते हैं कि बायोटेक्नोलॉजी में कोई भी क्रॉप अगर हम लोग बनाते हैं तो उसके जितने एडवांटेज होते हैं डिसएडवांटेज भी उतने ही होते हैं। तो ये कॉस्टली बहुत है। Bt-cotton का जो ओरिजिनल सीड जो फार्मर अगर परचेज़ करता है तो कॉस्ट बहुत हाई है, जिसके कारण सामान्य किसान इसको ख़रीदने में असमर्थ रहता है। नेचुरल जीन फ्लो यहाँ पर डिस्टर्ब हो जाता है। ये might become resistant to toxin produce by this crop and the crop production might decline. ठीक है, अब कोई कॉम्पिटिटिव एग्जामों में बहुत सारे कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स हैं जिसमें Bt-cotton पर कई तरह के क्वेश्चन पूछे गए हैं, तो कुछ क्वेश्चन मैं यहाँ पर डिस्कस कर रही हूँ ताकि आप अच्छी तरह से इस टॉपिक को समझ सकें और क्लियर हो सके। Some strains of Bacillus thuringiensis can kill certain insects such as Lepidopterans. Lepidopterans जो होता है उनके कीटों को ये मारती है, इनको खासकर इसमें मॉथ और बटरफ्लाइज आते हैं। Killed by the bacterium Bacillus thuringiensis. A few example of Lepidopteran: tobacco budworm, army worm and beetles. Bt cotton is a transgenic plant क्योंकि इसके अंदर हमने किसको डाला है, बीटी जीन को डाला है, इस कारण ये एक ट्रांसजेनिक क्रॉप है और डालने की जो टेक्निक है वो आर डी एन ए technology कहलाती है। The gene which was used to produce insect resistance cotton plant was taken from Bacillus thuringiensis से इसको हमने लिया है। और एग्रोबैक्टीरियम ट्यूबिफेशियंस के टी आई प्लाज्मिड की सहायता से हमने Bt-cotton को प्रोड्यूस किया है। The Bt toxic does not kill the bacillus because Bt toxin protein exit as inactive protoxin. मैंने कहा ये bacteria को नहीं मारती है क्योंकि ये bacteria में बैसिलस में ये बीटी टॉक्सिन एक इनएक्टिव फॉर्म में होती है जिसे प्रोटॉक्सिन कहते हैं, लेकिन जैसे ही एल्केनाइड पीएच में आती है ये टॉक्सिन में कन्वर्ट हो जाती है। This latter form a crystal protein, this responsible for death of insect.
Toxic contents of BT thuringiensis is protein. कौन है? क्राई प्रोटीन, ठीक है। Different type of cry protein जो होता है वो प्रोटॉक्सिक अवस्था में होता है और ये क्रिस्टल फॉर्म में कन्वर्ट होकर एंडोटॉक्सिन उत्पन्न करता है, जिससे कीटों की मृत्यु हो जाती है। तो आप लोग आराम से ध्यान से इस टॉपिक को पढ़िए और समझिए, इससे रिलेटेड जो क्वेश्चंस हैं उनको सॉल्व करिए। और चूँकि आपके ये ट्रांसजेनिक क्रॉप्स कोर्स में है, पाँच सात क्रॉप्स कोर्स में हम वन बाई वन इनको यहाँ डिटेल में डिस्क्राइब करेंगे। तो Bt-cotton से रिलेटेड जो आपको मैंने क्लासरूम में आप लोगों को पढ़ाया है, क्लासरूम में हमने जो नोट्स लिखा है वो तो आपको पढ़ना ही पढ़ना है। साथ में इस वीडियो क्लास में भी कुछ अगर एक्स्ट्रा आपको लग रहा है तो आप उसको भी अपनी कॉपी में राइट डाउन करेंगे और इस टॉपिक को अच्छे से समझेंगे। और चूँकि अभी फाइनल के एग्ज़ाम भी होंगे तो ध्यान से आप लोगों को ये सब चीज़ें पढ़नी है। Thank you.